दुखना करने का साधन मात्र खेती नहीं है किसान पस्विपालन करके भी अपनी याग को दुखना कर सकते हैं इसको लेकर आज केबिनेट मत्री धर्मपाद से लेक प्रेजबारता गाईवन किया इस दौरान उन्होंने जंकारी देते गोई बताया माने मुखorbंत्र येगी आदितनार जी की प्रातमित्ता पसधन बिवार है देश के सचसवी परदानमंत्री मान ने मौंदी जी ने कहा किसानों की आय दोगनी होगी किसानों की आय दोगनी मात्र खेती से ये नहीं होगी किसानों की दोगनी आए पसुपालन से होगी, पसुपालन में बहुत ऐसी योजना हैं जो किसानों को संपन बनाने का काम करेंगी, जैसे अभी किसान सम्रदी योजना के अंतरगत, एक कोई भी किसान दो गाय खरीत कर लाएगा दूसरे प्रदेशों से, जिसमें गिरी गाय, साहिवाल गाय, हारपारकर गाय, हर्यान भी गाय, गंगा तीरी गाय, तो एक गाय पर हम 40,000 रुपए का अनुदान देंगे दूसरा नंजनी किर्सक समर्दी योजनाओं में 25 गायों की स्कीम है, ये 64,00,00 की है इसमें 32,00,00 रुपए का अनुदान है और इसके साथ साथ बैंकों से भी बहुत अच्छा इंट्रेश्ट यानि ब्याज, साथ परसेंट ब्याज की दरपर रिण देने का काम किया जाएगा गायों के साथ साथ हमारे पास छोटी योजनाओं किसान के लिए पषू पालग के लिए जैसे मुर्गी पालन, बक्री पालन, सूर पालन, बेंड पालन किसे बखरी पालन आज देवू में बखरी का दूद बड़ा उपयोगी होता है तो इसके लिए बग तस बखरी एक बखरा एक लाग सत्र हजार किस्की में इसमें नभे परसेंट का अनुदान है मात्र दस हजार रुपे सत्रह हजार रुपे जमा करके यह मिल जाएंगी इसी तरीके से सारी उजनाओं का लाप किसानों के मिले दूर्ट